हेलो फ्रेंड्स, कल से नवरात्रे शुरू हो रहे हैं तो आप सबको एडवांस में हैप्पी navratri. तो आपने भी सारी तैयारी तो कर ही ली होगी, माता जी का भोग भी बनाने की तैयारी कर ली होगी। तो चलिए मीठे से शुरुआत करते हैं आज हम। ये इसके लिए मैंने दो ग्लास दूध ले लिया है और ये बॉईल होने पर मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार डाल लें और फ्लेम को मैंने मीडियम टू हाई रखा है ताकि ये रिड्यूस हो जाए अच्छे से। अब मैंने ये 200 ग्राम पनीर ले लिए। ये घर की बनी हुई फ्रेश पनीर है जिसको मैंने हाथों से ही मैश कर लिया है। अब इसको भी हम इसमें डाल लेंगे। जब दूध आधा रह जाए ना फ्रेंड्स तब डालें आप, ताकि आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और इसमें अच्छा सा स्मूथ सा टेस्ट भी आए, मिल्की सा। तो फ्रेंड्स आपको मेरी recipe पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएँ कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। और अगर कोई recipe आप देखना चाहते हैं तो वो भी कमेंट करें, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी बनाने की। तो ये देखिए ये दूध काफ़ी रिड्यूस हो गया है। तो अभी हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। मैं तो हाई फ्लेम पे ही पका रही हूँ, अगर आपसे हैंडल ना हो तो आप फ्लेम को मीडियम टू लो करते हुए पका लें। स्वाद को बढ़ाने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा केसर और इलायची डाल ली है ताकि इसका कलर भी अच्छा आएगा। बस ध्यान रखें जैसे जैसे दूध कम होता जाए आप इसको लगातार चलाते रहें, वरना मावा नीचे लग जाएगा। अब ये काफ़ी रिड्यूस हो चुका है, बस थोड़ी सी देर और पकाएंगे और फिर हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है इस तरीके से ये कलाकंद। तो बस अब फ्लेम को हम ऑफ कर लेते हैं और इसको ठंडा करने के लिए रख देते हैं। तो ठंडा करके मैंने इसको मिक्सी जार में हल्का सा चंक कर लिया है ताकि इसके दाने भी ना टूटे और ये थोड़ा चिकना भी हो जाए। अब मैंने इसको एक मोल्ड में ग्रीस करके सेट करने रख दिया है। इसको फ्रिज में एक घंटे तक रख देंगे। तो ये देखिए एक घंटे बाद अच्छे से हमारा कलाकंद सेट होके तैयार है। तो फ्रेंड्स आपको recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी ऐसे इजी वे में ये कलाकंद घर पे बनाएं और माता जी को भोग लगाएं। Thank you.